Hello guys, welcome back to my new video. Guys आज की इस video में हम आपको बताएंगे कि दोस्तों हम जैसे Instagram open कर रहे हैं तो ये ऑटोमेटिक दोस्तों कट जा रहा है। ये देखो ऑटोमेटिक वाइट होके कट जा रहा है या फिर दोस्तों ब्लैक होके ऑटोमेटिक कट जा रहा है, ठीक है। ये दोस्तों Instagram जो है वो ओपन ही नहीं हो रहा है। तो आप इस प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं इसके बारे में आज की इस video में हम आपको बताएंगे। अगर आप भी कुछ इस तरीके के प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं अपने Instagram में तो आप इस video को पूरा एंड तक ज़रूर देख लेना, ठीक है। और आपको अगर यह video अच्छी लगती है तो आप इस video को लाइक और शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों ये देखो मेरा Instagram open हो चुका है, लेकिन दोस्तों बहुत से लोगों के साथ यही प्रॉब्लम आ रहा है कि जैसे ही वो Instagram अपना ओपन कर रहे हैं वो दोस्तों ऑटोमेटिक कट जा रहा है, ठीक है, ओपन नहीं हो रहा है। तो इसके लिए हमें क्या करना है दोस्तों, सबसे पहला जो मैं आपको टिप्स बताता हूँ, ठीक है, पहला टिप्स वो आपको प्ले स्टोर पे जाना है और यहाँ पे आपको Instagram सर्च करना है और देखना अगर आप में अपडेट आया हो तो सबसे पहले तो अपडेट कर लेना, क्योंकि कभी-कभी एप्लीकेशन में ऐसा भी होता है कि यहाँ पे अगर आप अपडेट नहीं किए होगे, ठीक है, तो आपके Instagram में ये प्रॉब्लम आ जाता है। जैसे कि बहुत दिनों से आपने अपडेट नहीं कर रखा है और कुछ नए नए अपडेट Instagram ने कर दिए, तो इसमें दोस्तों ये प्रॉब्लम आ सकता है। तो सबसे पहले आपको यहाँ से अपने Instagram को अपडेट करना है। सीधा आप अपडेट करो, ठीक है। अपडेट करने के बाद दोस्तों अगर ये अपडेट से कोई प्रॉब्लम होगा, इस तरीके से प्रॉब्लम आ रही होगी तो ज़रूर फिक्स हो जाएगा। देखो गाइस यहाँ पे हमारा Instagram अपडेट हो चुका है। अब दोस्तों आपको ओपन करना है, यहाँ से हम फिर से Instagram को ओपन करते हैं और फिर से अगर आप में वही प्रॉब्लम आए, ठीक है, ओपन करते ही Instagram कट जाए, तो आपको दोस्तों एक और तरीका मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे क्या करना है, सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ऊपर में देखो सेटिंग आ रहा है, इस पर क्लिक करना है। इस पर आने के बाद दोस्तों थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। आपको ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों एक ये देखो मैनेज ऐप सबसे ऊपर में मिल जाएगा, इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद ये देखो यहाँ पे सारे एप्लीकेशन आ जाएंगे। आपको यहाँ पे सर्च बॉक्स मिलता है, इसमें आपको Instagram सर्च करना है। देखो Instagram आ चुका है, हम इस पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखो क्लियर डाटा का एक ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। क्लियर डाटा आप कर लोगे तो हाँ ये ये तो है कि आपने डिफ़ॉल्ट में जो सेव कर रखा होगा वो पूरा क्लियर हो जाएगा, उसमें कुछ नहीं बचेगा। लेकिन दोस्तों क्लियर करने से भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है। हो सके आपके Instagram में ज़्यादा कुछ वायरस वगैरह हो, इस वजह से भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो आप यहाँ पे क्लियर कर लोगे तो भी ये प्रॉब्लम सही हो सकता है। अब दोस्तों आपको मैं कुछ और बताता हूँ। यहाँ पे कभी-कभी गाइस क्या होता है कि आपका फ़ोन का जो स्टोरेज है ये तो दोस्तों पूरा फुल हो जाता है, देखो पूरा फुल हो जाएगा, इसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम आती है। तो आपको अपने फ़ोन के स्टोरेज को चेक करना है, उसके बाद में जाओ अपने फ़ोन के गैलरी वगैरह में और वहाँ पे देखो कुछ ऐसे फालतू video वगैरह पड़े हुए हैं या फिर कुछ ऐसा फालतू पड़ा हुआ है तो उसे डिलीट कर दो, ठीक है। या फिर आपके फ़ोन में कुछ ऐसे फालतू एप्लीकेशन वगैरह है तो उसे आप डिलीट कर दो जिसका आप यूज़ नहीं करते हो, तो इससे भी दोस्तों ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है।
अब दोस्तों मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ, यहाँ पे आपका नेटवर्क है, ठीक है, इसकी वजह से भी ये दोस्तों प्रॉब्लम आ जाती है। तो आपको क्या करना है, जैसे कि देखो यहाँ पे मेरा नेटवर्क बिल्कुल सही काम कर रहा है, ठीक है। तो अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है तो आप एक बार अपने फ़ोन को फ़्लाइट मोड में डालो, ठीक है। फ़्लाइट मोड में डालने के बाद फिर फ़्लाइट मोड से बाहर निकालो और जैसे ही बाहर आ जाएगा उसके बाद दोस्तों आप एक बार फिर से Instagram को ओपन करके देखो तो दोस्तों आपको यहाँ से Instagram जो है ज़रूर ओपन हो जाएगा, ठीक है। ये देखो Instagram आपका ओपन हो जाएगा, मेरा तो ऐसे हो ही रहा था। दोस्तों अभी तक मैंने जितने भी प्रोसेस आपको बताए हैं इन सभी को ट्राई करो, इन सभी में से किसी एक न एक प्रोसेस से आपका दोस्तों Instagram ज़रूर सही हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों अगर आपने मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो मेरा आईडी है Vikas Prajapati one six five, follow ज़रूर कर लेना। गाइज़ इस video में इतना ही। अगर आपको video अच्छी लगी हो तो video को लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।